ये क्या है? हरे कृष्णा एवरीवन। हम आज देखेंगे कि ड्रेनेज के बारे में देखेंगे, ड्रेनेज कैसे काम करते हैं ना, और रिवर्स के बारे में देखेंगे पर एक एक करके, है ना, कि हर ड्रेनेज को देखेंगे। एक VIDEO में ड्रेनेज सारे देख लेंगे, दूसरे VIDEO से आएगा तो रिवर का नेटवर्क देखेंगे। ऐसे रिवर हमने पहले की VIDEO में करा रखा है, पर इस VIDEO में नोट्स के फॉर्म में होगा तो आपको आसान होगा कि नोट्स बना पाएंगे उसका, है ना। ठीक है, नेक्स्ट <clears throat> ये भारत, पता ही होगा कि ये है तमिलनाडु, केरला है, कर्नाटक है, आंध्रा है, तेलंगाना है, उड़ीसा है, छत्तीसगढ़ है, मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है, गुजरात है, राजस्थान है, ये उत्तर प्रदेश है, bihar है, झारखंड है, ऐसे ही और भी राज्य हैं। तो नाउ हम देख रहे हैं ड्रेनेज बेसिन, ठीक है। अब ड्रेनेज क्या होता है, तो हमारा जो टॉपिक है वो सबसे पहला है ड्रेनेज, फिर है रिवर, और फिर है रिवर के नेटवर्क्स, और ये ये सब किसमें, तो भारत में। अच्छा, तो हम ये ड्रेनेज, रिवर, ड्रेनेज नेटवर्क देख रहे हैं। तो सबसे पहले ड्रेनेज में ड्रेनेज बेसिन आता है। अभी बेसिन का क्या है, तो बेसिन का ये है कि एक नदी जो कहीं से आ रही है तो वो पानी कहाँ कहाँ से रिसीव करके ला रही है, ठीक है। ये एक बड़ी वाली नदी आ रही होगी, कहीं से उसमें एक और छोटी नदी जुड़ रही होगी, कहीं से उसमें एक और छोटी नदी जुड़ रही होगी। जैसे याद होगा बली मेला, सबरी, सेलरू, है ना, और ऐसे गोदावरी की ट्रिब्यूटरी थी। तो सेम सेम जैसे शिवनाथ, हसदो, मंद, ईब, है ना, ये सब महानदी की ट्रिब्यूटरी थी। तो एक बड़ी नदी आ रही थी, उसमें एक छोटी छोटी नदियाँ जुड़ती जा रही थी। इसमें भी एक दो नदियाँ जुड़ रही थी, जैसे शिवनाथ में जुड़ रही थी, फिर हसदो में एक दो नदियाँ जुड़ रही थी, मंद में जुड़ रही थी एक नदी, फिर तेलोंग जोंग थी। तो ये बड़ी नदी बनती है तो छोटे छोटे नदियों के बेस पानी लेकर के बनती है। तो जहाँ जहाँ से पानी लेती है वो बेसिन है, और जहाँ से पानी ड्रेन होकर के आता है ये इसको बोलते हैं ड्रेनेज बेसिन। अब ये ड्रेनेज बेसिन का क्या कमाल है, तो कमाल ये है कि ड्रेनेज बेसिन बोलते किसको है। ड्रेनेज बेसिन के लिए कोई और टर्म इस्तेमाल होता है क्या? हाँ, तो होता है, और सबका अलग अलग मीनिंग भी होता है।
Other terms that are use to describe drainage basins, दूसरा जो सब ड्रेनेज बेसिन को बताने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है वो है कैचमेंट या कैचमेंट एरिया, ठीक है, या कैचमेंट बेसिन, ठीक है। क्या क्या हो सकता है? कैचमेंट या तो कैचमेंट एरिया या कैचमेंट बेसिन, ये तीन हो सकते हैं। तो ये तीन तो कैचमेंट से याद रहेंगे कि रिवर कहाँ से वाटर रिसीव कर सकता है। अब ये जो जल रिसीव करेगा कहीं से भी लाएगा वो ढो करके, तो उसका नाम तो देंगे ना, तो कैचमेंट, कैचमेंट एरिया और कैचमेंट बेसिन बोल दिए। और भी बोल सकते हैं drainage area, river basin, water basin, जहाँ से जल आ रहा है तो जल बेसिन है ना, वाटर बेसिन है। बेसिन का मैंने बताया कि जहाँ से भी इसका बेसिन है, जहाँ से भी पानी है, जैसे हैंड वॉश वाला बेसिन देखे हो, हाथ धोने वाला, हाँ तो पानी जिधर से भी आता है तो उसी को बेसिन बोलते हैं ना। हाँ तो इसमें भी वैसा ही है कि जहाँ जहाँ से पानी आ रहा है उसको बेसिन बोल रहे हैं। ओके, तो ये एक मान लीजिए कि ये बड़ा नदी होगा या ये बड़ा नदी होगा, इसमें छोटे छोटे नदियाँ आकर के मिल रही होंगे, तो ये इसके बेसिन हो गए। मतलब जितना दूर से पानी रिसीव कर रहा है वो टोटल बेसिन है। हाँ तो इसके इधर भी तो पानी जा रहा होगा, तो हाँ तो दूसरे नदी का बेसिन होगा ना, यहाँ से इधर पानी दूसरे नदी में जा रहा होगा, दूसरे नदी का बेसिन होगा, ये दूसरे नदी का बेसिन है। मैं इस नदी की बात कर रहा हूँ, इस वाले की। ओके, मतलब सब नदी का अलग अलग बेसिन होगा। हाँ, the drainage basin include both the streams and rivers. अब बेसिन में दोनों आ सकते हैं, एक तो स्ट्रीम्स भी आ सकते हैं, रिवर्स भी आ सकते हैं, और ड्रेनेज बेसिन में लैंड सरफेस भी डिसाइड करता है कि किधर बहना है अपने को, है ना। नहीं तो नर्मदा का पानी वहीं से शुरू होता है जहाँ से सोन का पानी शुरू शुरू होता है। तो ये है ड्रेनेज बेसिन का कुछ पार्ट। अच्छा, अब ड्रेनेज बेसिन में आता है तो सबसे पहले आता है वाटर डिवाइड। वाटर डिवाइड क्या होता है? मैंने दिखाया कि यहाँ से ये दूसरी नदी का पानी जा रही है और ये दूसरी नदी का है, है ना, और यहाँ से ये डिवाइड की तरह है, इसी को बोलते हैं वाटर डिवाइड। अरे ये तो आसान है कि दूसरे नदी के लिए जो पानी जहाँ से डिवाइड हो गया तो वो वाटर डिवाइड के तौर पे इस्तेमाल करें। हाँ, एक ये दूसरे नदी का है, एक दूसरे नदी का है, तो इसी को बोलते हैं वाटर डिवाइड या ड्रेनेज डिवाइड। ड्रेनेज ही पूरा बढ़ गया ना। अच्छा हाँ, तो ये तो वाटर सेट डिवाइड हो गया। ओके, दिख रहा है यहाँ पे कि यहाँ से जो जो जितने भी पानी होंगे इधर आएँगे और इधर का उधर वाला पानी उधर जाएगा। मतलब रेन अगर इसमें हो रहा है तो पानी इधर आएगा। हाँ, यहाँ से भी वाटर सेट डिवाइड है, मतलब इधर का पानी इधर जाएगा, इधर का पानी इधर आएगा। ओके, मतलब नदी की तरह ही है एक तरीके से, लेकिन आ, क्योंकि नदी में है सब समर्थन दे रहा है तो इसलिए वाटर डिवाइड बोल रहा है। अब हमने बहुत बार बोला था कि ट्रिब्यूट ट्रिब्यूटरीज, ट्रिब्यूटरीज, ये इसकी ट्रिब्यूटरी है, ये उसकी ट्रिब्यूटरी है। ट्रिब्यूटरी मतलब होता है सहायक नदी। सहायक नदी कहाँ है? देखो ये एक बड़ी सी नदी आ रही है, टिक टक टिक टक टिक टक समुद्र में चली गई। इसमें ये सब सहायक है, है ना, ट्रिब्यूटरीज है। तो क्या ट्रिब्यूटरीज में लेक भी हो सकते हैं? हाँ हो सकते हैं, है ना। क्या नदियाँ भी हो सकती हैं? हाँ हो सकता है। झरना भी हो सकता है? हाँ हो सकता है। ओके, तो ये सब ट्रिब्यूटरीज है, मतलब tributaries river, tributaries lake, tributaries dam हो सकते हैं ना। हाँ जी, ओके। अब, अब, अब कभी-कभी क्या होता है ना कि अगर ज़मीन, अ, सस्ता हो, मतलब पर्कुलेशन होने लायक हो, अंदर पानी जा सकता है, तो यहाँ से जो अंदर पानी डीप में गया वो भी इसके समर्थन में आ सकता है। जैसे पानी अंदर तो जाएगा ना इसमें डूब के, हाँ, तो अंदर से आकर के भी यहाँ समर्थन कर सकता है कि चलो हम भी तुम्हारे साथ हैं, हेलो, है ना। अब ड्रेनेज के कुछ पैटर्न हैं, क्या उसका पैटर्न भी होता है? हाँ होता है, बहुत सारे प्रकार के ड्रेनेज हो सकते हैं। अब किस शेप पे ड्रेनेज का, कि-, किस बेसिस पे ड्रेनेज का पैटर्न बांटे है, तो बेस्ड ऑन द शेप, मतलब, मतलब ये कि आकार के आधार पे। कैसे मास्टर, नदी मतलब कुछ ऐसे आती होगी क्या, कुछ ऐसे आती होगी क्या, लेफ्ट राइट ट्रायंगल बन के आती होगी, कोई स्क्वायर, नहीं नहीं नहीं, देखो देखो बताता हूँ बताता हूँ। Based on the shape and the formation of the river pattern. अब नदी का पैटर्न कैसा है उस पर, शेप पे, आकार पे, नदी का पैटर्न कैसा है उस पर, there are different drainage pattern, अलग अलग प्रकार के पैटर्न हो सकते हैं। ओके, डिस्कॉर्डेंट DRAINAGE PATTERN पहला देखते हैं। डिस्कॉर्डेंट DRAINAGE PATTERN, ये कौन सा पैटर्न है? बहुत भारी लग रही है, बहुत आसान है। देखो तो DRAINAGE PATTERN पहले देख लो कि DRAINAGE PATTERN क्या होता है। तो शेप और रिवर के पैटर्न पे हम उसके फॉर्मेशन को देखते हैं, अलग-अलग DRAINAGE PATTERN को हम बांट सकते हैं। पहला है डिस्कॉर्डेंट DRAINAGE PATTERN। अब सिंपल वर्ड में बोले तो in a discordant DRAINAGE PATTERN, discordant DRAINAGE PATTERN में बस इतना ही बोल सकते, the river flow, sorry, the river follow its initial path irrespective of changes in the topography. क्या कहना चाहते हैं, ये टोपोग्राफी क्या है, ये इनिशियल पाथ क्या है, अपने को तो कुछ पता ही नहीं चल रही है। हाँ तो नहीं पता चल रहा है तो अ-, वैसे इसको, हाँ है ना, जितना भी मैंने बता दे रहा हूँ इसको लिख, लिख लेना है ना कि ड्रेनेज डिवाइड में वाटर शेड होता है, और ये फोटो बना लेना एकदम मस्त वाला एकदम, है ना। नीट वाले एस्पिरेंट के लिए नहीं है, नहीं है, नहीं है। हाँ तो मैं क्या बता रहा था, भूल ही जाता हूँ जल्दी। डिस्कॉर्डेंट DRAINAGE PATTERN है ना, तो कह रहा है कि सिंपल में डिस्कॉर्डेंट DRAINAGE PATTERN जो है, the river follows the initial path irrespective of change in the topography. अब इनिशियल पाथ कैसे फॉलो करेगा, तो मैं फोटो दिखाता हूँ। ये देखो, ये पूरा, अ, मतलब ये पहले समतल था, ऐसा था, है ना, प्लेन था, प्लेन, इसमें नदी बह रही थी, नदी बह रही थी, बह रही है, बह रही है, सब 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 सारे के सारे वैसे ही बह रही है, है ना, अभी बह रही है।
हुआ क्या, अचानक से फोल्डिंग हुआ, इधर से कंप्रेशन लगा, इधर से, इधर से दबाव लगा, इधर से दबाव लगा, अब वो फोल्ड होना शुरू हुआ, मुड़ना शुरू हुआ। लेकिन नदियाँ नहीं बदली, नदियाँ पहली वैसे ही आ रही थी, दूसरी भी वैसे ही आ रही है, ये वाली भी वैसे ही आ रही है और ये वाली भी वैसे ही जा रही है, देख लो। अरे हाँ, अरे हाँ सर, मतलब ये पूरा फोल्ड हो गया, कंप्रेस हो गया, देखो फोल्ड हो गया, कंप्रेस हो गया, लेकिन नदियाँ वैसी की वैसी ही आ रही हैं। इसी को तो बोलेंगे ये डिस्कॉर्डेंट पैटर्न तो है। अरे बाप रे, तो ये डिस्कॉर्डेंट पैटर्न है क्या? हाँ, discordant drainage patterns are classified into two main. अब एक तो एंटीसीडेंट होगा और एक सुपर इम्पोज्ड होगा। अब डिस्कॉर्डेंट में भी दो होंगे, एक एंटीसीडेंट रिवर होगा, एक सुपर इम्पोज्ड रिवर होगा। अब दोनों को देखते हैं कि ये एंटीसीडेंट, अ, कैसे होता है और सुपर इम्पोज्ड कैसे होता है दोनों डिस्कॉर्डेंट में। तो एंटीसीडेंट और, और इनकॉन्सिक्वेंट बोलते हैं इसको। एक रिवर का पार्ट होता है, a part of river slope and surrounding area get uplifted. अब एक रिवर स्लोप है, उठ गया है, है ना, and the river stick to its original slope, पर नदी अपना स्लोप को फॉलो कर रही है, भले ही एरिया पूरा उठ गया है पर नदी अपने स्लोप को फॉलो कर रही है। Cutting through the uplifted portion like so, vertical erosion किया है, है ना, या वर्टिकल डाउन कटिंग जिसको बोल सकते हैं। वर्टिकल डाउन कटिंग कैसे होता है, हॉरिजॉन्टल कट कैसे करेगा ऐसे, वर्टिकल डाउन कट कैसे करेगा ऐसे। तो ये प्लेन था पहले, इसको कट करके उसी को, इसी स्लोप को फॉलो कर रही है, बदली नहीं है, बोले अपन नहीं बदलेगा, है ना, बदली नहीं है, पर नदी वही वही के वही है, सेम स्लोप को फॉलो कर रही है। ओके, मतलब वर्टिकल काटी है, वर्टिकल मतलब नीचे की ओर काटी है। Okay, and forming deep gorges, और इससे बन क्या रहा है तो, अ, गॉर्ज बन रहा है। अब गॉर्ज क्या होता है तो वो अलग बताएंगे कभी। This type of drainage is called antecedent drainage. इसी प्रकार के ड्रेनेज को एंटीसीडेंट ड्रेनेज, मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि ये जो हिमालय की नदियां हैं ये ऐसे ऐसे खाड़ी बना करके आ रही हैं, ये एंटीसीडेंट वाली हैं। हाँ वही तो मैं कहना चाह रहा हूँ कि ये सब इनकॉन्सिक्वेंट वाली रिवर है। अरे आप अभी एंटीसीडेंट बोल रहे थे, फिर इनकॉन्सिक्वेंट, अरे दोनों एक ही है भाई। अच्छा अच्छा, कभी कभी तो मन करता है कि पढ़ाई वढ़ाई छोड़ करके कटोरा लेकर के रोड पे निकल जाए। क्यों भैया ऐसा क्यों मन कर रहा है तुम्हारा? सर ये दोनों एक ही है तो फिर अलग अलग नाम क्यों है? ठीक है ठीक है, थोड़ा धैर्य रखो, है ना, धैर्य रखो थोड़ा। मैं दिख रहा हूँ क्या इसमें? अगर मैं स्मार्ट नहीं लग रहा हूँ तो इसको हटा ही दूंगा, स्मार्ट लग रहा हूँ तो एक तरफ कहीं रख दूंगा। अरे वाह, मैं तो सच में स्मार्ट ही लगता हूँ, चाहे कुछ भी करता हूँ, है ना।
नाउ तो ये एंटीसीडेंट एंड इनकंसिक्वेंट रिवर हो गया, है ना। तो ये एंटीसीडेंट रिवर में कैसा कटिंग होता है, वर्टिकल होता है कि हॉरिजॉन्टल होता है? वर्टिकल होता है। वर्टिकल कैसा होता है? ऐसा इधर की ऐसे ऐसे ज़मीन के प्लेन में काटता है कि ऊपर से नीचे की ओर काटता है? ऊपर से नीचे की ओर काटता है ऐसा। हाँ तो ठीक है, ये वर्टिकल इरोजन है, वर्टिकल डाउन कटिंग है। ये पेज मुझे समझ में नहीं आता है कि इस पर चलता क्यों नहीं है ये माउस, और इसको इधर फेंकने के बाद ये बोर्ड घूमने लगता है। नाउ एग्जाम्पल क्या है इसका? इंडस। अच्छा ये इंडस तो हिमालय में ही चलता है। आप अभी बोल रहे थे कि हिमालय का नदी एंटीसीडेंट होता है, हाँ तो एंटीसीडेंट ही होता है। सतलज, सतलज भी तो हिमालय में ही चलता है मास्टर, पर आपने सतलज के बारे में बताया नहीं कुछ भी। मैं सतलज के बारे में बीस मिनट अलग से बताऊंगा, इंडस के बारे में बताऊंगा दस मिनट अलग से, और ब्रह्मपुत्र के बारे में दस बीस मिनट मतलब आधा एक घंटा बताऊंगा अलग से। एक घंटा मास्टर ब्रह्मपुत्र, हाँ तो बड़ी नदी है ना ब्रह्मपुत्र, मालूम है ना। And the other Himalayan rivers. तो ये अच्छा, तो ये इंडस है, सतलज है, ब्रह्मपुत्र है, और जितने भी हिमालय नदी है जो ओल्डर देन हिमालय है वो एंटीसीडेंट रिवर है। क्या कह रहे हैं सर, हिमालय से भी पुरानी नदी है क्या? हाँ बोल तो रहा हूँ कि ओल्डर देन हिमालय नदी जो है, जो अपने आप को ओल्डर मानती है नदियाँ, वो एंटीसीडेंट मतलब सर गंगा। अरे हाँ गंगा तो धरती के आसपास की उम्र की है, मतलब वो तो हिमालय से पुरानी होगी। हाँ वही तो, ओके इसका मतलब वो एंटीसीडेंट है। अच्छा इंडस, इंडस हाँ इंडस भी, सतलज हाँ जी सतलज भी, ओके ओके समझ गया कि stick to its original slope है ना, ये मेन है। एंटीसीडेंट का क्या है कि stick to its original slope, vertical down cutting, ये दो याद होना चाहिए। बाकी गेट अपलिफ्टेड, सराउंडिंग एरिया भले ही उठ जाए, ठीक है, पर नदी के जो ढलान है उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये इसका फोटो है, फोटो देख लो। नाउ सुपर इम्पोज्ड, अब ये सुपर इम्पोज्ड क्या है या इपीजेनेटिक क्या है? इपीजेनेटिक मतलब डिस्कॉर्डेंट क्या है, या सुपर इंड्यूस्ड ड्रेनेज क्या है, सुपर इंड्यूस्ड ड्रेनेज क्या है, ये तीनों एक ही नाम है। तो जब एक ही नाम है तो अलग-अलग क्यों है? ये दुख खत्म काहे नहीं होता है? दुख कैसे पैसा वैसा है कि ख़त्म हो जाएगा? सुपर इम्पोज और epigenetic discordance, super induced drainage है ना। अब इन, अ, सुपर इम्पोज्ड के बारे में देखते हैं कि सुपर इम्पोज्ड या एपिजेनेटिक डिस्कॉर्डेंट, अ, या फिर सुपर इंड्यूस्ड ड्रेनेज क्या है।
अब ये डिस्कॉर्डेंट का ही पार्ट है, सेकंड है ना। When a river flow over the softer rock and stratum reaches the harder basal rock but continue to follow the initial slope, it seemed to have no relation with the harder rock bed. This type of drainage is called superimposed drainage. मतलब, अरे मतलब ये कि एक रिवर जो फ्लो कर रही है सॉफ्ट रॉक से, है ना, और वो हार्ड रॉक के पास पहुंच रही है, पर रत्ती भर उसको फ़र्क नहीं पड़ रही है। जैसे मैंने ये फोटो दिखाया था ना, किधर था फोटो, ये ये देखो, ये नदी है, ये हार्ड रॉक है, ये सॉफ्ट रॉक है, हार्ड रॉक के पास जा रही है, इसको कोई रत्ती भर फर्क नहीं पड़ रहा है, इसको काट के जा रही है, मैं ऐसे ही जाऊंगी, है ना, मेरा मन, बोले क्या है मेरा मन, क्या बात कर रहे हो, हाँ मतलब, मतलब ये ऊपर वाला तो सॉफ्ट रॉक है, मतलब ये तो सॉइल है, और नीचे क्या है, रॉक है, फिर भी इसको काट के जाऊंगी, स्लोप मेरा वही रहेगा, तुम भाड़ में जाओ। अच्छा ऐसा, हाँ सर, लेकिन रॉक को कैसे काटेगी नदी? अरे एक दिन में थोड़ी बह रही है बाबा, ऐसा थोड़ी है कि एक गिलास पानी डाल दिया बह गया, सालों से बह रही है ना, मिलियंस ऑफ ईयर्स से बह रही है, तो काट सकती है ना। हाँ ये तो बात ठीक बोले गुरुजी, पर एक बात बताइए कि ऐसी कितनी नदियाँ होंगी जो सुपर इम्पोज्ड होंगी? सबको लाइन से बताऊंगा, डोंट वरी। आपको कैसे पता चल जाता है कि हमें क्या डाउट आने वाला है? हाँ तो पता है ना, विल बी इरोडेड, है ना। अब देखो ये अनकन्फर्मिटी है, अलग अलग रॉक है, और ये कुछ रेमिनेंट्स वगैरह है ना, तो ये सुपर इम्पोज्ड का स्ट्रीम्स है। सुपर इम्पोज दिख गया। The streams has enough erosive power, इसके पास इतना इरोजिव पावर होता है that it cut it way through any kinds of bed rocks. और सर अगर नहीं काट कर पाई तो, तो उसको सुपर इम्पोज नहीं बोलेंगे, सिंपल बात है। ओके ओके भाई वो कर पा रही है इसलिए उसको नदी का नाम दिए हैं, अन्यथा नहीं कर पाती, काट नहीं पाती रॉक को तो नहीं बोलते कि ये सुपर इम्पोज रिवर है, फिर क्या बोलते हैं उसको? तो जो रहता वो बोलते ना, मेंटेनिंग इट्स फॉर्मर DRAINAGE PATTERN, ठीक है। The stream pattern is the superimposed on the और palace on the structural feature that were very previously buried. Example क्या है सुपर इम्पोज नदी का मास्टर? तो दामोदर नदी के बारे में सुने हो? नहीं सुने, नहीं सुने हो तो सुनाएंगे, और सुने हो तो बढ़िया बात है। तो दामोदर नदी उसका एग्जाम्पल है। ये सुवर्ण रेखा, सुवर्णमुखी, सुवर्णवती तो सुना था एक बार, हाँ तो ये तीनों अलग है। अच्छा ओके, दामोदर, दामोदर के बारे में सुने हो? सुवर्ण रेखा झारखंड वाला, चंबल, ये चंबल भी एक जन्म में सुना था मास्टर। बनास के बारे में सुने हो?
ये सब रिवर है रेवा प्लेट्यू पे, हाँ नहीं नहीं, ये सब रिवर है। और the rivers flowing at the Rewa plateau present some good example of super impose drainage. ये सब सुपर इम्पोज ड्रेनेज के हैं। चंबल हो गया, बनास हो गया, सुवर्ण रेखा हो गया, दामोदर हो गया, ये सब रॉक को काट काट के सेम फ्लो को फॉलो करती है। नाउ सुपर इम्पोज स्ट्रीम्स क्या है? Without knowledge of the regional geologic history, differentiating between an antecedent and superimposed streams can be difficult. अब बोले बिना जियोलॉजिकल हिस्ट्री के ज्ञान के हम ये बता ही नहीं सकते हैं, मतलब मुश्किल है कि कौन सा नदी एंटीसीडेंट है, मतलब, मतलब ये कि वहाँ का चट्टान उठ गया होगा और उसको काट के वापस फ्लो में बह रही है। ये, ये इतना में हमेशा से बह रही थी, पर यहाँ का वो जगह उठते जा रहा है, फिर भी यहीं से बह रही है, तो ये हो गया एंटीसीडेंट। अब ये सुपर इम्पोज्ड क्या है? सुपर इम्पोज्ड ये है कि मुझे वहाँ पे मिट्टी भर दो, ऊपर से ला करके कुछ भी कर दो, मैं उसी को फॉलो कर रहा हूँ तो कर रहा हूँ तो कर रहा हूँ तो कर रहा हूँ, सुपर इम्पोज्ड हूँ मैं, उसी में दबा दबा करके इम्पोज्ड हो गया हूँ, है ना, ज़बरदस्ती इम्पोज कर दिया, सुपर इम्पोज्ड। अब सुपर इम्पोज्ड का उदाहरण देखो, super impose stream, deformation occur before the stream was present. ये स्ट्रीम था, है ना, एक डेंड्रेटिक स्ट्रीम डेवलप्ड हुआ ऑन हॉरिजॉन्टल बेड पे। अब डेंड्रेटिक क्या होता है, तो ये, ये बताऊंगा डेंड्रेटिक क्या होता है, पर अभी ये देख लो डेंड्रेटिक ट्रेलिस सब बताऊंगा भैया, ये हर एक वर्ड इंपॉर्टेंट है इसमें, है ना। स्ट्रीम्स मालूम होना चाहिए, हॉरिजॉन्टल मालूम होना चाहिए, बेड्स मालूम होना चाहिए और हॉरिजॉन्टल बेड मालूम होना चाहिए। Now down cutting cause goes to form most horizontal beds stay by the erosion. तो ज़्यादातर, अ, हॉरिजॉन्टल बेड्स होते हैं स्ट्रिप्स का, वो कैसे होते हैं, तो इरोजन से। गोर्ज, गोर्ज और water gap cut by the streams cutting down through the resistance bed of the buried, uh, anticline. ठीक है, अब ये, अ, एक माउंटेन बना, इसको जो इसका जो एंटीक्लाइन वाला पार्ट है इसको कट कुट करके बन गया नया नदी, गोर्ज बन गया, है ना। डाउन कटिंग के कारण ही गोर्ज बनते हैं। अ, ये सुपर इम्पोज में भी, अ, गोर्ज बनता है ना, मतलब डाउन कटिंग के कारण कैसे गोर्ज बन सकता है। ये एक प्लेन है, ये इतना बड़ा स्लेब है, ठीक है, और इसमें ये ऐसे मिट्टी से बना हुआ पूरा, ठीक है। और यहाँ से नदी जा रही थी, पहले जा रही थी, जा रही थी, पहले इतना कट रही थी, फिर इतना कटी, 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 फिर फिर इतना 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 इतना। अब ये गोर्ज हो गया है ना। नदी बहते बहते इसको क्या बना दी, गोर्ज बना दी। ओके, मतलब अब नदी यहाँ से बह रही है, पानी उतना ही ले जा रही है, हाँ पानी उतना ही ले जा रही है, पर ये गोर्ज बना दी, ठीक है। अब बेड, बेड के बारे में देखते हैं कि कैसे कैसे हो सकता। देखो ये हॉरिजॉन्टल बेड दिख रही है, है ना, अनकन्फर्मिटी, अनकन्फर्मिटी दिख रही है, फोल्डेड बेड दिख रही है, दिख रही है, हाँ दिख तो रहा है, एक एक करके सारे ही दिख रही है। ओके, सारे पेजेस पे अप्लाई कर देते हैं। नाउ अब ये कुछ नदियाँ हैं जिसके बारे में हम पहले भी देख चुके हैं मैप पे, अब मैप पे देखेंगे ही और नोट्स में भी देखेंगे कि नोट्स कैसे बनाते हैं। तो ये हो गया नदियों का यहाँ पे एग्जाम्पल कि कौन-कौन सी नदियाँ थी, कैसे बन रही थी। अब हम नदियों को देखेंगे एक एक करके कि कौन सा नदी कहाँ से शुरू हो रही है, क्या बना रही है। तो DRAINAGE PATTERN में चार, तीन चार ड्रेनेज हमने पैटर्न देख लिए और बाकी हम देखेंगे नदियाँ। तो बोलिए हरे कृष्णा। और चैनल को, हाँ सर याद है, याद है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है। हाँ तो सब्सक्राइब तो किए ही होगे ना, तो शेयर करो। हाँ सर शेयर तो कर दूँगा, पर हमें पता ही नहीं किसको शेयर करना है। अरे किसी को भी कर दो, दोस्त फ्रेंड को भी। ओके ओके सर, लोग आपका कॉन्टैक्ट नंबर मांगते हैं, दे दे क्या? ना नहीं देना। Eight five zero seven eight three one zero four six. Message करना ओनली टेक्स्ट, टेक्स्ट समझ में आता है, मैसेज WhatsApp, TELEGRAM भी कर सकते क्या? हाँ WhatsApp भी कर सकते हो, TELEGRAM भी कर सकते हो, ठीक है। और, और कहाँ कर सकते हैं मास्टर? अभी instagram बनाने वाला हूँ, डोंट वरी। ओके तो instagram भी कर सकते हैं। नहीं नहीं अभी है नहीं मेरे पास, बनाऊँगा अभी। ओके ठीक है, तो बोलिए हरे कृष्णा, ठीक है।